हलो फ्रेंट्स वरकम तो मैं चैनल आज में आप रोगों को बताओगी गुंजिन की लाइफस्टाइल के बारे में उनका रियल नेम है रोपल द्यागी उनका निकनेम है रो 5 अक्टूबर 1989 में उनका जनम हुआ है साल 2020 में उनका रियल एच है 31 उनका जुराई साइन है लेबरा उन्होंने बैंगलर की सोफिया हाई स्कूल से अपनी स्कूलिंग कम्प्लीट की है जिसके बाद उन्होंने वीकॉम डिगरी के साथ अपनी ग्राजिशन कम्प्लीट की है रोपल एक बहुत ही बहतरी डांसर दी है उन्होंने शैमप कावर की डांस इंसिट्यूट से अपनी डांस क्लास की ट्रेनिंग ली है आपको बता दे कि बूल भुले या फिल्म की कोडियोग्राफर पौनी वर्मा को रूपल त्यागी ने असिस्ट किया था प्रोफिशन की बात करें तो रूपल एक्ट्रिस और कोडियोग्राफर है रूपल ने साल 2007 भी ऐसा कोडियोग्राफर अपनी केरियर की शुड़वार की थी साल 2007 में उन्होंने जी टिवी की सीरियल कसम से सीरियल के साथ टेलिविशन में अपना डिब्यूट दिया था कसम से सीरियल के बाद फिर से वो नजर आई हमारी वीडियो का विवा में जहाँ पर उन्होंने मंसा का किरदा निभाया था सपने सुहाने लरकपन के सीरियल के साथ रूपल को अपनी एक पहचान मिली थी जहाँ पर उन्होंने गुंचन का किरदा निभाया था दर्शकों को गुंचन का किदार इतना पसंद आया था कि रूपल उन सभी का फेवरिट बन गया था इसके बाद रूपल विग वास 9 में कंटेस्टेन की तौर पर नजर आई थी और 14 दिनों की बाद ही शो से इलिमिनेट हो गई थी वाइल काड एंट्री की जरिये रूपल जलक तिकलाजर की सेजन 8 में भी नजर आय थी अवार्ड की बात करें तो रूपल अभी तक दो अवार्ड जीत शुकी है फेवरिट बहन और फेवरिट नहीं जोड़ी के तौर पर फैमिली की बारे में बात करेती हूँ उनकी फादर का नाम है राजिश त्यागी जो एक बिस्निसमैन है और उनका मा का नाम है पूनम त्यागी जो एक होममेकर है उनका एक छोटा भाई भी है जिनका नाम है स्मीतिस त्यागी रूपल का बेस्ट फ्रेंड है टीवे अक्टर अंकित गेरा पहले तो रूपल को ही ब्लेम किया जा रहा था अंकित और अदा की ब्रेक अप के लिए लेकिन बाद में साबित हो गया था कि इन सब में रूपल का कोई दोश नहीं था बलके अंकित का ही नियत बहुत ही खराब था अभी रूपल किसी को भी डेट नहीं कर रही है और अपनी बैचलर लाइफ को इंजॉय कर दी है आपको बता दे कि पार एपिसोड के लिए रूपल पचास हजार रुपे चार्ज लेती है उनका नेट ओर थे आट करोर अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेर जरूर कीजिएगा और अगली वीडियो में आप किसका लाइफ स्टाइल देखना चाहते ही एक कमेंट करके हमें जरूर बताईए अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो कमेंट लाइक जरूर करना फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में